दिल्ली में किसी ने पोस्टर साट दिए कि modi हटाओ देश बचाओ। पोस्टर साटने वालों की गिरफ्तारी हुई है, एफआईआर दर्ज हुआ है। फिलहाल पुलिस कह रही है कि हमने इसलिए एफआईआर दर्ज किया है, गिरफ्तार किया है क्योंकि कानूनन प्रिंटर का नाम न होना और सार्वजनिक संपत्ति पर पोस्टर साटना अपराध है। लेकिन सवाल है कि ये सब पर लागू क्यों नहीं होता है। वहीं यूपी में एक विधायक पर आरोप लगा है, भाजपा विधायक पर किशोरी को पीटने, बंधक बनाने का आरोप। लखीमपुर खीरी शहर की एक महिला ने लगाया आरोप, विधायक ने बताया निराधार। पुलिस ने दर्ज नहीं की, पुलिस ने नहीं दर्ज की रिपोर्ट, दोनों पक्षों में समझौता। जब गलत था तो समझौता क्यों? तो वो तमाम बड़ी खबरें हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल है, एक एक करके मैं बताऊंगा। सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujan मीडिया है। तो यूपी में BJP विधायक मंजू त्यागी, नाम सुनिएगा, मंजू त्यागी पर एक महिला ने आरोप लगाया कि विधायक ने उसकी बेटी को बंधक बनाकर रखा है। आरोप है कि लड़की से मारपीट भी हो रही थी। संघ के बाद अब आई दलित को बारात जाने के लिए घोड़ी चढ़ने से रोका जाए। सोचिए, लगातार संघ अब दिल्ली में, देश की राजधानी दिल्ली में एक शेड्यूल कास्ट के शख्स जिनका नाम वर्मा था, टाइटल में वर्मा था, तो लोगों को भूत लग गया था। कह रहे थे कि वर्मा हटाइए। सुना है कि संघ वालों ने बैठक करके उनको कुछ मदद की है। जगिए थोड़ा सा और सारे अधिकार मिलेंगे। और कोटा स्थित आदिवासी यूनिवर्सिटी का नाम मिनेश यूनिवर्सिटी रखना अनुचित है। मिनेश शब्द का मीना जनजाति से किसी तरह का संबंध नहीं है। तो लगातार एससी एसटी ओबीसी के इतिहास को खत्म करने की साजिश हो रही है। उत्तर प्रदेश में लगातार दलित समाज के लोगों पर जमीन हड़प, डरा धमकाकर कब्जा किया जा रहा है। जिला एटा थाना राजा का रामपुर में ठाकुरों द्वारा जमीन कब्जा की जा रही है। प्रशासन को कार्रवाई नहीं कर रही है। अगर हमारे समाज के साथ कुछ भी गलत हुआ तो भीम आर्मी सड़कों पर होगी। आजाद अनिकेत धानुक ने यह ट्वीट किया है। और बिल्किस बानो केस में सुप्रीम कोर्ट अलग बेंच बनाने को हुआ तैयार। लोग बोले thank you CJI Chandrachud. और ये वीडियो देखिए, एक डीएसपी चाहे तो क्या हो सकता है। ये पन्ना में तैनात संतोष पटेल डीएसपी हैं, जिनके तीन घंटे की कोशिश पर आगरा में बैठा एक मालिक जो अपने ही मजदूरों का पैसा हड़प रहा था, तीन घंटे में साठ हजार रुपए उन मजदूरों के पास पहुंचा दिया। akhilesh_yadav ने कहा है कि मुझे जेल भेजा जा सकता है। मनोज काका जो उसके प्रवक्ता है, यदि अन्याय हिंदुस्तान के करोड़ों करोड़ों दिलों के धड़कन गरीबों, दमितों, पिछड़ों, अल्पसंख्यकों के रहनुमा akhilesh_yadav के साथ हो सकता है। और ये है वो पोस्टर, modi हटाओ देश बचाओ, जिसने साटा था उनकी गिरफ्तारी हुई है। modi हटाओ देश बचाओ ये पोस्टर लगने पर दिल्ली में गिरफ्तार हो गए। ऐसा लगता है कि पोस्टर नहीं लगते। akhilesh_yadav आरक्षण खत्म करने का इन्हें नया तरीका निकाला है। मेडिकल यूनिवर्सिटी में विज्ञापन निकाला, एक लिया और बाकी को बोल दिया not found suitable, not eligible. ये जज, जो जजों में भी भ-, की भर्ती में हो रही। तो इस देश में एससी एसटी ओबीसी को अपने संवैधानिक अधिकार के लिए लगातार बोलना पड़ेगा। akhilesh_yadav का ये वीडियो एक बार फिर से सुन लीजिए।
इस प्रदेश ने प्रधानमंत्री दिया, इस प्रदेश ने मुख्यमंत्री दिया, और नीति आयोग ये कह रहा है कि आप 22वें नंबर पर हैं। अब बताएँ सरकार सच्चाई क्या है? आपने कहा मेडिकल कॉलेज बनाए हैं। मैं पत्रकार साथियों से अभी कहता हूं, अगर आप लोग चलना चाहें, मैं चलता हूं अभी अटल बिहारी वाजपेयी यूनिवर्सिटी जो बननी थी, बताइए कितने साल हो गए। और फिर देखिए आरक्षण को छीनने का क्या तरीका अब निकाला नया। सैफई यूनिवर्सिटी में या कोई मेडिकल कॉलेज में नौकरी देने का तरीका, विज्ञापन निकाला, सब उसमें है कैटेगरी, एक ले लिया, बाकी बोला है ही नहीं, एलिजिबल ही नहीं है। फिर ऐड निकाला, फिर एक ले लिया, बोले एलिजिबल नहीं है। तो देखिए क्या खेल चल रहा है। चिंता का विषय यह है कि जो खेल चल रहा है वो हमें और आपको पता ही नहीं है।
और ये हैं दिलीप मंडल ने, देखिए किस तरह से कन्नड़ स्टार चेतन अहिस्मा को गिरफ्तार किया गया है बजरंग दल के एक ट्वीट के बाद। वो लिंगायत समाज से आते हैं और चेतना अहिस्मा ये Lingayat has been put in jail for speaking out against मनुवाद के खिलाफ वो बात कर रहे थे तो उनको जेल में डाला गया है। सबसे बड़ी खबर है। तो क्या अगली तैयारी यादव अखिलेश जी को जेल भेजने की है? सबको जेल में डाल रहे हो, Adani को कब जेल भेजोगे modi जी? ओ सॉरी, modi Adani भाई भाई, इस तरह के ट्वीट जो हैं वो SANJAYSINGH ने किया आम आदमी पार्टी के। और मेगस्थनीज ने बुद्ध के बारे में भी बताया है, सम्मन बौद्ध भिक्षु होते हैं भी बताया है, बमन और समन के बारे में क्लियरली बताया है, लेकिन मेगस्थनीज ने चाणक्य का उल्लेख नहीं किया है। चाणक्य को जितना खतरनाक विद्वान बताया जाता है उस हिसाब से चाणक्य का उल्लेख सबसे पहले होना चाहिए था। इतिहासकार भाषाविद राजेंद्र प्रसाद सिंह कहते हैं कि चपर नाम का एक शख्स था, विद्वान था, जो सम्राट अशोक का शिलालेख मौर्य वंश में उनकी बड़ी पकड़ थी। बिहार में कानून व्यवस्था चरमरा गई, दंगाई लोग संविधान को चुनौती दे रहे हैं। हिंदू राष्ट्र की बात करना, सोचिए एक तरफ पंजाब में खालिस्तान के नाम पर ऑपरेशन चल रहा है, दूसरी तरफ हिंदुस्तान कहा जा रहा है, तो देश को लगातार बांटा जा। नरेश बलियान आम आदमी पार्टी के नेता हैं, modi हटाओ देश बचाओ, वो लोग लगातार शेयर कर रहे हैं, जबकि कुछ लोगों की गिरफ्तारी हुई है। दिल्ली में कुछ लोगों ने पोस्टर लगाया तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। आप ऐसे पोस्टर मत लगाना, बस ये बताना था। सोचिए जितना बत, जितना लोग नहीं जानते पोस्टर लगने के बाद, उतना लोग इस खबर को जान गए पोस्टर पर गिरफ्तारी की वजह से। और यदि जैन मुनि मनन मगन सागर और बंसीधर शर्मा कहे कि ये मछलियां तुम्हारी परदादी हैं तो मान लीजिएगा क्या?
डॉक्टर जितेंद्र मीना जो कि आदिवासी समाज से हैं, कहा जा रहा है कि मछलियों के वंशज हैं मीना समाज, उसके बाद वो विरोध कर रहे हैं। मेरे मेरे मरे परदादा की सोगन में तो कोई न, मैं तो कतई न, न मानूं, आप बताइए आप मान लेंगे। तो सोचिए कैसे कल्चरली उनको डैमेज किया जा रहा है। हमारी उत्पत्ति कैसे हुई हम सब जानते हैं, लेकिन उन्नीस सौ चौवालीस में जैन मुनि मगन सागर और पंडित बंसीधर शर्मा ने बताया कि मीनाओं की उत्पत्ति मछली से हुई है। अब मीनाओं को तय करना है कि उनके परदादा परदादी जी मछली थे या नहीं। मेरे वाले का तो मछली गण चिन्ह गण चिन्ह जरूर था, लेकिन वे खुद मछली नहीं थे। तो इस तरह की दकियानुसी बातें हो रही जिसके खिलाफ है। अपने धर्म का रेट भी कितना खराब लगा है, पाँच किलो आटा राशन। सोचिए, कह रहे हैं लोग कि हिंदू धर्म के जो लोग हैं वो पाँच किलो राशन के लिए धर्म छोड़ देते हैं। सवाल है इसका मतलब कि आपका धर्म कितना कमज़ोर है। कोई भी आदमी आपके धर्म में इस बुरी से बुरी बेइज्जती नहीं कर सकता है। मनोज श्रीवास्तव ने अपना धर्म का किया है, प्रायश्चित के लिए इनको गौमूत्र से नहाना चाहिए। एक मनोज कुमार श्रीवास्तव है, वो लिख रहे हैं। यही वे लोग हैं जो पाँच किलो आटा पर अपना धर्म परिवर्तन कर लेते हैं। सोचिए, तो क्या हिंदू धर्म की हैसियत सिर्फ पाँच किलो आटा के लिए लोग छोड़ देते हैं? और अविनाश मिश्रा है, ये लोग लगातार जो अश्विनी वैष्णव है उनका बैकअप कर रहे हैं, जो वो जातीय सम्मेलन में खड़ा हुए थे। किसी को जातीय सम्मेलन से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसमें जो नारा लगा था उससे दिक्कत है। बीबीसी ने खबर किया, दिल्ली में लगे modi विरोधी पोस्टर, दर्जनों एफआईआर दर्ज, चार लोग गिरफ्तार। और आकाशवाणी और दूरदर्शन में रिक्त पद 155 उपनिदेशक, तीन सौ निन्यानवे सहायक निदेशक, तीन सौ सड़सठ कार्यक्रम निष्पादक, 917। तो सोचिए किस तरह से पत्रकारों की भी नौकरी जो है वो बैकलॉग में है। और इसके लिए अरोग हवन भी कराते हैं जिसका खर्चा इक्कीस हज़ार रुपये आता है। ये बाबा हैं, इनका दैनिक भास्कर ने रिपोर्ट छापी है, उसको जैकी यादव ने लिखा है कि एक नए वाले बाबा जो हाइट बढ़ाते हैं उनका फी स्ट्रक्चर जान लीजिए, आपको अच्छा लगेगा। अगर आप करौली वाले बाबा का तीन स्लॉट में फी स्ट्रक्चर जो है जैकी यादव ने, करौली बाबा की पूरी जानकारी है। करौली बाबा का आश्रम कानपुर में है, ये करीब चौदह एकड़ में फैला हुआ है। यहाँ करीब तीस से पाँच हज़ार लोग, तीन पैंतीस सौ से पाँच हज़ार लोग आते हैं। अगर आप नौ दिन का हवन नहीं कराना, डेढ़ लाख रुपए का उनका पर्चा कटता है अगर हवन कराना चाहते हैं तो। इक्कीस हज़ार रुपये वाला भी जिसका इक्कीस हज़ार रुपये आता है, बाबा के सी से केबिन में बैठे बैठते हैं। तो सोचिए डेढ़ लाख रुपए बाबा की फीस है, आप चाहें तो जा सकते हैं। ज़्यादातर एफआईआर का आधार पोस्टर में प्रिंटिंग प्रेस का नाम न होना और संपत्ति विरूपण यानी प्रॉपर्टी खराब करने के लिए है। तो सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा ये वायरल है। तेईस मार्च को बिहार बंद किया गया है। अभिनव मनीष कश्यप जो फेक न्यूज़ फैला रहे थे उनकी गिरफ्तारी के बाद कहा जा रहा है कि सिर्फ भूमिहार समाज के लोग जो हैं वो बंद का ऐलान करें, लेकिन सवाल अब लोग पूछ रहे हैं कि क्या भूमिहार समाज के लोग जो हैं वो ब्राह्मण होते हैं? मनीष कश्यप तिवारी ब्राह्मण समाज से हैं, तो उसमें भी फूट पड़ गई है। और ये है वो दिल्ली में जो पुलिस ने पर, पर्ची जब्त की हैं इसमें modi जी के। और फेक न्यूज़ की फैक्ट्री चलाने वाली मैडम आजकल सोचिए ये हैं दिव्या गौरव त्रिपाठी।
सोचिए किस तरह से एक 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 bahujan समाज के युवक उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में एससी की एससी युवक अंकित की बेरहमी से हत्या कर दी जाती है और मैडम त्रिपाठी को लगता है कि ये जाति के नाम पर नहीं हुआ है। तो सोचिए इस तरह से पत्रकार ऐसे भी हैं जो मर्डर को भी जस्टिफाई करते रहते हैं, इनका क्या कहा जा सकता है सोचिए। जांच की भी बात वो नहीं मानते हैं। फेक न्यूज किसी के घर की लड़की को ताकने जाओगे तो शांत बैठेगा क्या? इस तरह की दिव्या गौरव त्रिपाठी जो हैं वो लिख रही हैं, सोचिए हत्या को जस्टिफाई कर रही हैं। तो ये सोशल मीडिया पर सबसे वायरल खबर है। और भी सोचिए ये प्रेस क्लब ऑफ इंडिया ने एक ट्वीट जारी किया है, मेहराज, इरफान मेहराज जो पत्रकार थे उन पर यूएपीए लगाकर उनकी गिरफ्तारी हुई है। और पीएम modi के खिलाफ पोस्टर लगाने पर दिल्ली में चार लोग गिरफ्तार हुए हैं, ये भी सोशल मीडिया पर वायरल खबर है। और पचासी फीसदी हिंदुओं को पंद्रह फीसदी मुसलमानों का डर दिखा रहे हैं, ये भी सबसे ज़्यादा वायरल वीडियो है जो ट्विटर पर चल रहा है। तो सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा जो वायरल खबरें हैं वो मैं आपको बता रहा था, इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujan मीडिया है। तो ये वो तमाम खबरें क्या आपके लिए ज़रूरी हैं कि नहीं, आपके सरोकार के लिए है कि नहीं, ये खबरें जानना चाहिए कि नहीं जानना चाहिए। सवाल है कि कौन लोग हैं जो लगातार सरकार की खबरें आप तक नहीं आने देना चाहते हैं। और मन में सद्भाव नहीं अलगाव है, यही मुख्यमंत्री जी की पहचान है। सारस पक्षी को उसके साथी से दूर कर दिया गया, ये भी सोशल मीडिया पर बड़ी खबर है। और जिस तरह से लिंगायत समाज से आने वाले कन्नड़ अभिनेता की गिरफ्तारी हुई है, उसके बाद से लोग लगातार चौदह दिन को उनको पुलिस रिमांड में भेजा गया है। बजरंग दल के किसी शख्स ने उन पर केस दर्ज कराया था। तो ये बहुत ज़्यादा फेमस हो रही है खबर। और मैं बार बार कह रहा हूँ कि सोशल मीडिया सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujan मीडिया है। आप लोग भी अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।